नमस्कार, प्रणाम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है स्वस्थ होंगे। आप सुनना शुरू कर चुके हैं Chitthiyan. चिट्ठियों के इस एपिसोड में आज मैं आपको धर्मवीर भारती जी की चिट्ठी सुनाऊंगा, जो उन्होंने अपनी पत्नी पुष्पा भारती के नाम लिखी। तो थोड़ी सहजता से थोड़ा समय लेकर बैठिए, क्योंकि यह चिट्ठी आपका वक्त लेगी और आपको ढेरों सीख देगी, ढेरों भावनाएं देंगी। प्रिय पुष्पा, तुम्हारा पत्र मिला। मैं तो सोच रहा था कि तुम वहाँ अब पढ़ाई भी शुरू कर दोगी, तंदुरुस्त भी हो जाओगी और दूसरी स्थितियों को भी संभाल लोगी। पर देखो, आज तुमसे कुछ गंभीर बातें करना चाहता हूँ। सारा काम छोड़कर बैठो और जरा जितनी भावुकता और विक्षोभ और यह सब कुछ है ना, उसको छोड़कर इस मूड में बैठो कि अपनी कल्पना वाली दुनिया छोड़कर यह जो यथार्थ दुनिया है ना, इसके बारे में कुछ कटु सत्य सुन सको। उससे भागो मत, बल्कि उसका सामना करने लायक दृढ़ता अपने में उत्पन्न कर लो। अब तुम अपने नए जीवन में उतर रही हो, कमोबेश अपने पाँवों पर खड़े होना चाहती हो। अतः मैं तुम्हें अपने बराबर का समझता हूँ और इसीलिए तुमसे कुछ स्पष्ट बातें कर लेना अपना कर्तव्य। पुसनिया, हम सब पर हिंदू परिवारों के पुराने संस्कारों का बड़ा गहरा असर है। उनमें अच्छे संस्कार भी हैं और बुरे भी। हम चाहे जितना बदल जाएं, पर कहीं न कहीं वह संस्कार बोल उठते हैं। संस्कार पुराने हैं, परिस्थितियां नई, इसीलिए असंगतियां उत्पन्न होती हैं। अभी तक हिंदू परिवार अपने में एक बंद मंजूसा हुआ करते थे, इसीलिए कोई प्रश्न ही नहीं उठाता था कि घर के लड़के लड़कियां बाहर जाएं, बरसों दूर रहें, दूसरों के संपर्क में आएं, उनसे अपनत्व स्थापित करें। स्नेह और अपनत्व का दायरा कुटुंबियों तक सीमित था या अधिक से अधिक बिरादरी तक। नई परिस्थितियों में परिवार बिखर रहे हैं, कोई कहीं रहता है, कोई कहीं। ऐसी स्थिति में मनुष्य शून्य में तो रह नहीं सकता। भाई के स्नेह की पूर्ति, बहन के स्नेह की पूर्ति, माता-पिता के स्नेह की पूर्ति वह उन लोगों से करता है जिनके संपर्क में आता है। और यह स्वाभाविक भी है, बिल्कुल नैसर्गिक और जीने के लिए अनिवार्य।
लेकिन यह भी स्वाभाविक है कि परिवार वालों को यह बहुत अटपटा सा लगता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उदार मन होते हैं, वे इस स्थिति को समझते हैं। कुछ में संकीर्णता या कह लो एक अधिकार भावना होती है। उन्हें यह नहीं अच्छा लगता कि कोई भी व्यक्ति जो सगा संबंधी नहीं है वह सगे संबंधियों से अधिक प्रेम जताए। उन्हें विश्वास भी नहीं होता कि इसके पीछे शुद्ध निश्चल प्रेम है। यह भी आशंका उठती है कि पता नहीं इसके पीछे क्या हो, कैसा हो। यह सारा का सारा स्वभाव स्वाभाविक है, इसीलिए दुखी नहीं होना चाहिए। मनोवैज्ञानिक स्थिति है, बस इसी तरह लेना चाहिए और अपने को न चिंता में डालना चाहिए, न क्षुब्ध होना चाहिए। तुमने तो क्या, मैंने तो यह आरोप कितना अधिक सहा है कि बच्चन को तो परिवार से दुश्मनी है, बस अपने मित्रों और अपने घर वालों के लिए ही उनका सारा स्नेह है। यहाँ तक कि एक बार यह तक कहा गया कि बहनों में अपनी सगी बहन के लिए बच्चन इतना कभी नहीं करते जितना पद्मा जी के लिए। मैं यह शब्द एक कान से सुनता हूँ, दूसरे से निकाल देता हूँ। ना इससे अपनी मान्यताओं पर कोई असर पड़ने देता हूँ और ना कहने वालों के प्रति कोई क्षोभ या कटुता आने देता हूँ। जानता हूँ ये वे नहीं कह रहे हैं, युग युग के संचित हमारे सड़े गले संस्कार उनसे कहला रहे। पुष्पा, तुमने रूढ़ी छोड़कर ऐसा पथ ग्रहण करने का निश्चय किया है जो कम से कम हम मध्यम वर्गीय परिवारों में बहुत कम अपनाया जाता है। इसीलिए इतना तुम्हें बता देना फिर अपना कर्तव्य मानता हूँ कि इस रास्ते के सुख भी हैं और दुख भी। पग पग पर अपमान, संदेह, संशय, क्षोभ, तिरस्कार, गलतफहमियां सब मिलेंगी। जीवन हाथ में स्वागत माला लिए तुम्हें मिलेगा, यह बात नहीं है। तुम पाओगी कि सामान्य लड़कियों का जीवन अपेक्षाकृत अधिक शांत है, संतुष्ट भी है, पर साथ ही इसके अच्छे पक्ष भी हैं। तुम्हें लगेगा कि तुम्हारा स्वाभिमान कभी टूटा नहीं है, तुम्हें अपना व्यक्तित्व है, तुम सिर्फ खिलौना नहीं हो, सिर्फ यंत्र भी नहीं हो। यह सुख वही जानता है जो सारे अवरोधों को कुचलकर अपनी अंतरात्मा द्वारा चुने हुए पथ को ही सत्य मानकर चलना सीख लेता है। इस कमजोर, कायर और दो मुहे समाज में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिनमें इस राह को चुनने का साहस होता है।
इसके संकटों को हँसते हँसते सह लेने का सामर्थ्य होता है। डर कर समझौता कर लेने वाले, टूट जाने वाले, रंग कर घिसट घिसट कर जीवन बिताने वाले अनगिनत होते हैं। मगर तन कर अपने पांव पर खड़े होकर अपने भाग्य का खुद मनचाहा निर्माण करने वाले दो एक ही होते हैं। वे चूँकि असाधारण होते हैं, अतः उनका व्यक्तित्व, उनकी जीवन पद्धति सबको पच नहीं पाती। उनको लगता है कि यह भी हमारी तरह क्यों नहीं रहता, यह भी समझौता क्यों नहीं कर लेता, यह भी हमारी तरह कमजोर, कायर, दोमुहा क्यों नहीं है, खोखला क्यों नहीं है, इसके मुख पर तेज दीप्ति क्या है। अतः वे तुम्हारे बारे में अजीब अजीब बातें करेंगे, सोचेंगे, कल्पना करेंगे, पर वह सब उनके मन की हीन ग्रंथि होती है, इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स। विश्वास रखो कि अंतरात्मा में उनकी यह खीज तुम्हारे ऊपर नहीं है, अपने ऊपर है। तुम्हें देखकर वे अपनी लघुता को जानने लगते हैं और उससे मुक्त होने का कोई रास्ता ना पाकर अपनी खीज तुम पर उतारते हैं। ऐसी स्थिति में इस लंबे अनुभव के बाद यदि वे कहीं तुम पर संदेह करें, आशंका करें, चेतावनी दें, तो इतना ध्यान रखो कि वह आशंका तुम्हारे प्रति नहीं है, वह उस नारी के प्रति है जो दुर्बल है, जिसमें भावना है पर विवेक नहीं है, जिसमें दृढ़ता नहीं है, जिसमें संसार के उस छुरक्ष धारा पथ पर अपने को बिना आहत हुए चलकर निकाल ले जाने की क्षमता है ही नहीं। यदि तुम समझती हो कि तुम उस आशंका की अधिकारिणी नहीं हो तो यह सिर्फ तुम्हारे कह देने भर से नहीं मान लिया जाएगा। आगे आने वाले वर्षों में तुम्हें यह सिद्ध करना होगा कि तुम उस परंपरागत दुर्बल विवेक शून्य नारी से पृथक हो। तुम में दृढ़ता भी है, विवेक भी, संयम भी, अनुशासन भी। ज्यों ज्यों तुम दृढ़तापूर्वक अपनी राह पर चलती चली जाओगी और अपने को खरा सोना साबित करती जाओगी, त्यों त्यों यह स्थिति संभलती जाएगी। उस बीच में सिर्फ यह करना चाहिए कि किसी के भी स्नेह के प्रति अविश्वास नहीं लाना चाहिए और अपने रास्ते चुपचाप दृढ़ता से चलते चला जाना चाहिए। हर बड़े आदमी को जीवन में इस दौर से गुजरना पड़ा है और तू मेरी अभिमान अपने जीवन में बहुत बड़ी बनोगी रे। बहुत। टैगोर की एक कविता सुनोगी? उन्होंने कहा है, जो आज तुम्हें नहीं समझ पाता उसे कुछ मत कहो, क्योंकि आज के जो तोर के मन धोबे अंग तोरे, धुला दोबे कोल के प्रात माला हाथे।
आज जो तुम्हारे प्रति विमुख हो रहे हैं, तुम्हारे शरीर पर धूल फेंक रहे हैं, कल सुबह वही हाथ में माला लेकर तुम्हारे पीछे पीछे आएँगे। लेकिन इससे पहले कितने इम्तिहान आएँगे, कितनी अंधेरी घाटियाँ आएँगी, कितना सुनसान रेगिस्तान पड़ेगा, और तब कहीं जाकर तू अपने व्यक्तित्व को पूर्णतः स्थापित कर सकेगी। पर सवाल यह है कि क्या इस सफ़र के लिए तू अपने को तैयार कर सकेगी? क्या तूने इसकी तैयारी कर ली है? क्या तू इसकी तैयारी में लगी है? क्या तूने अपने मन को खूब जांच परख लिया है कि वह कहीं विवेक का आसरा छोड़ तो नहीं देगा? कहीं वह कोई ऐसा कदम तो नहीं उठाएगा कि जितने लोगों ने असीम विश्वास से तुझे अकेले कलकत्ता भेज दिया है, उनको कल यह सुनना पड़े, कहिए पुष्पा के कलकत्ते भेजने के पक्ष में तो आप भी थे ना? वह जो तेरा अभी तक का व्यक्तित्व था ना, भावुक, कल्पना प्रवण, रसमग्न, पिताजी की लाडली, अम्मा की दुलारी, भाई बहनों के बीच चंचल नटखट, कभी कभी झगड़ालू, उससे अब काम नहीं चलेगा। अब तेरा व्यक्तित्व अंदर से कहीं न कहीं बहुत दृढ़ होना चाहिए, जिसमें हृदय पर बुद्धि का संपूर्ण अनुशासन होना जरूरी है। भावना का आवेग जब जैसा बहा कर ले जाए वैसे ही बहती चली जाए, इससे काम नहीं चलेगा। हर क्षण तुझे अपने कदम जांचने होंगे, हर बात तौल कर करनी होगी, हर निगाह परख कर उठानी होगी। तब तू देखेगी कि तेरे व्यक्तित्व में एक नई गरिमा आ रही है, एक अदम्य दृढ़ता आ रही है। और अगर तू सचमुच अपने जीवन में महत्व देती है तो यह तुझे एक सिद्ध करना होगा कि तू मेरे सपनों के अनुरूप अपने को ढाल रही है, है ना? तो बनेगी ना, चाहे उसमें अपने मन को अभी खूब बांधना पड़े, पर आगे देखेंगे कि यह संयम, अनुशासन ही तुझे कितना परिमार्जित करेगा, कितना गहराव देगा। भावना से कर्तव्य ऊंचा होता है, यह तो तू समझती ही है, पर अब एक बात और समझ ले कि भावना को भी ऐसा ऊंचा रूप दिया जा सकता है कि वह जीवन को असीम विस्तार और अथाह गहराई दे। नदी होती है ना, आवेश उसमें भी होता है, लेकिन वो जब अनियंत्रित होती है तो खेत खलिहान और गांव के गांव डूबते हुए हाहाकार मचा देती है। पर वही नदी बंध कर जीवन दायिनी हो जाती है। कितने बंजर खेतों को हरियाली का आशीर्वाद देती है, विद्युत उपजा कर कितने अंधेरे में डूबे ग्राम नगरों को आलोकित कर देती है।
अपनी भावनाओं को मनुष्य कौन सा रूप दे, विध्वंसात्मक या रचनात्मक, ये उसके अपने हाथ में रहता है। मुझे तेरे हाथों पर पूरा भरोसा है। तो मेरी छोटी मित्र, बहुत छोटे को आंचल में छिपाकर दुबका कर कहीं पार उड़ने की बात सोचने वाली छोटी सी दुबली पतली अबोध अनुभवहीन माँ जैसी ममता वाली अपने पूरे परिवार की गुड़िया, अब मुझे तेरे ऐसे खत नहीं मिलेंगे कि अमुक परिस्थिति ने तुझे अपसेट कर दिया, तू खोखली हो जाएगी, तुझसे पढ़ा लिखा नहीं जाएगा। नहीं, कभी नहीं। अब तेरे खतों में यह होगा कि जैसे तूने अमुक परिस्थिति में अपने को संभाला, कैसे अमुक बात को अपने प्यार से संवारा, कैसे अपना अप्रत्यक्ष प्रभाव डालकर अमुक वातावरण को बदल दिया। मेरे मित्र, सिरिस फूलों से भी कोमल, कहीं वज्र से भी कठोर है। मैं चाहता हूँ कि तेरे कलकत्ते जाने से पहले तुझसे ये सारी बातें कह डालूं, पर तू ना जानती है इन दिनों मैं कितनी व्यस्तता में हो गया था। उम्मीद है यह पत्र तुझे दो जुलाई तक मिल जाएगा। तो पहली बार आचार्य का गुरुतर पद ग्रहण करने जा रही है। ये सारे शब्द मेरे आशीर्वादों की तरह लेना। मैं आज घमंड से फूला नहीं समा रहा कि मेरी ज्ञान पिपासु छात्रा, मेरे मित्र, आज जीवन में पहला सशक्त स्वाधीन कदम रखने जा रही है। स्वाधीन, स्वाधीनता की शोभा है मर्यादा। सड़े गले संस्कारों की खोखली, झूठी, नीरस, जीवनहीन मर्यादा नहीं, वरन मन की सारी सहज स्वाभाविक वृत्तियों का पूरा विकास देने वाली, मन को फूल की तरह खिला हुआ रखकर चारों ओर दिग दिगंत को भीनी सुवास से महका देने के लिए प्रेरित करने वाली मर्यादा। सुंदर की पुकार पर चल दी है। तू तुझे मेरा अमित स्नेह। हमारे यहाँ फूलों के साथ आशीर्वाद देने की परंपरा है ना, तो तुझे ये फूल भेज रहा हूँ। यह है तेरे प्रिय करौंदे के फूलों का एक गुच्छा। दूसरे को पहचानती ही होगी। इसके दो नाम हैं, एक नीलकांता और दूसरा अपराजिता। तुझे यह फूल शुभ हो मेरी पुष्पी। अपने पहले दिन की क्लास का अनुभव लिखना। मैं प्रतीक्षा करूंगा। तुम्हारा भारती।